नमस्कार दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मतलब तीन ड्रीम इलेवन के विनिंग टीम्स देखने वाले Sharjah C B F S T ten की। जी हाँ दोस्तों, prime height transport versus अक्यूम क्रिकेट क्लब के बीच यानी P H T versus A C C के बीच की जो मैच है जिसको मैं आपको हाईलाइट करके दिखा रहा हूँ, इसकी हम तीन ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम्स देखेंगे, जिस पर आपको अभी क्लिक कर लेनी है। अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई तो क्रिएटर टीम पर क्लिक कीजिएगा, लेकिन मैं ऑलरेडी टेन टीम यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, जिसे एक एक करके मैं आपको एडिट करके दिखाऊंगा किस किस को लेना, किसको नहीं लेना, और फिर मैं कैप्टन और वाइस कैप्टन कैसे बना सकते हैं वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट करता हूँ, आपने मेरे चैनल को अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले, ताकि इसी तरह के अच्छे अच्छे वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं माई टीम पर क्लिक करके और पहली टीम को एडिट करके दिखा देता हूं मैं। सबसे पहले बात बोलूँगा दोस्तों, यहाँ पे थोड़ा रिस्की मैच है तो सोच समझकर अपनी इन्वेस्टमेंट यहाँ पे लगाइएगा। सबसे पहले हम आ चुके हैं कीपिंग पे, तो कीपिंग में अगर देखें तो वैसे तो दो तीन दो ही ऑप्शन है, लेकिन एक अच्छा ऑप्शन जो है ए यू आर रहमान, इसके अलावा ज़्यादा कुछ ऑप्शन है नहीं, और एक जो ऑप्शन है उनको भी लेने का हम ज़रूर ट्राई करेंगे। अब चलते ए यू आर रहमान को लेने के बाद बैटिंग पर, बैटिंग की बात करें तो यहाँ पे भी ज़्यादा कुछ ऑप्शन तो है नहीं, लेकिन तीन बल्लेबाज हमें लेने होते हैं और वो हम लेंगे। वैसे तो चार पांच अच्छे बल्लेबाज है यहाँ पे, ज़्यादा मैचेस भी नहीं हुए दोस्तों इन दोनों टीमों की, तो ज़्यादा पॉइंट्स किसी के भी नहीं है। ए खान को मैंने ले लिया है, बी सलीम को ले लिया है और ए गुल टू को लिया है। ये आप ही मतलब अच्छे खेल रहे हैं और अच्छे फॉर्म में लग रहे हैं, तो इन तीनों को लेंगे तो आपको ज़्यादा फ़ायदा होने वाला। इसके अलावा भी दो तीन और ऑप्शन है जिनको हम अगले टीमों में देखेंगे। ऑलराउंडर्स पर चलते हैं तो यहाँ पे मैं सभी चार ऑलराउंडर जो बेस्ट है इनको मैंने यहाँ पे चूज़ कर लिया है। इसके अलावा आपके पास कोई और ऑलराउंडर का ऑप्शन नहीं है, आपको ये बात पहले ही मैं बता दूँ। आर जमान को ले लिया है, एम जीशन को इस टीम में शामिल कर लिया है, एच बिलाल को भी ले लिया है, और चौथे जो है दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आर खलीद को भी मैंने यहाँ पे ले लिया है। तो आपको फिर से एक बार दिखा दूं कि जो बात मैंने कही कि इसके अलावा कोई और ऑप्शन नहीं है, तो यहाँ पे देख सकते हैं मैं स्लोली स्लोली यहाँ पे आपको दिखाता हूँ। देख सकते हैं कोई भी और ऑप्शन हमारे पास नहीं है, तो जो भी हमको ऑलराउंडर्स में लेना है इन चारों में से ही किसी को लेना होगा। इसके बाद गेंदबाजी पर चलते तो यहाँ पे मेरे पास तीन ऑप्शन है। यहाँ पे मैंने एम तमीम को ले लिया, हाँ परफॉर्मेंस थोड़ा ठीक ठाक है लेकिन प्लेयर काफ़ी बढ़िया है दोस्तों, इनको ज़रूर लीजिएगा।
एक टीम में कम से कम ज़रूर लीजिएगा। इसके बाद एम अली भी काफ़ी अच्छे, लेकिन प्लेइंग इलेवन में न होने की वजह से हम इनको नहीं ले सकते। इसके बाद मैंने आई उल्लाह को ले लिया, ये भी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे। और साथ में तीसरे जो ऑप्शन है एम कासिम, ये सबसे ज़्यादा पॉइंट देने वाले खिलाड़ी है इस इन दोनों टीमों में, तो इनको भी हम किसी टीम में नहीं छोड़ सकते। तो कुल मिला के हमारी टीम काफ़ी अच्छी बन चुकी है। यहाँ पे हमने कोई भी रिस्की प्लेयर इस बार तो नहीं लिया है, आगे देख सकते हैं क्या कर सकते हैं। इसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं ए गुल टू को कैप्टन बनाया और ए खान को वाइस कैप्टन बनाया, दोनों की दोनों बेस्ट है। टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं कीपिंग में मैंने ए यू आर रहमान को लिया है, काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस रहा है अभी तक इनका। इसके बाद मेरे पास तीन ही बल्लेबाज है, बी सलीम को, ए खान और ए गुल टू, इस तरह से तीन ही बल्लेबाज है। अगर बात करें तो ऑलराउंडर्स में इस बार ज़रूर मेरे पास चार ऑलराउंडर्स है, लेकिन अगले दो टीमों में शायद ही मेरे पास चार ऑलराउंडर रहेंगे, क्योंकि यहाँ पे मैंने देख सकते हैं M Zeeshan one, H Bilal, R Zaman और आर खलीद। तो इस तरह से चार ऑलराउंडर्स को मैंने इस टीम में ले लिया है, ताकि आपको चारों के चारों बैटिंग और बॉलिंग दोनों में अच्छे खासे पॉइंट देंगे तो आपको ज़्यादा फायदा होगा, इसीलिए मैंने ऐसा किया है। गेंदबाजी की बात करें तो एम तमीम है, आई उल्लाह वन है और यम कासिम है। इस कर इस तरह से तीनों भी गेंदबाज काफ़ी बढ़िया है। तो जैसे कि मैंने आपको शुरुआत में ही बताया कि थोड़ी रिस्की टीम है तो सोच समझ के लगाइएगा, लेकिन इस टीम पे आपको ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली, क्योंकि जो भी बेस्ट प्लेयर थे हमने सभी को यहाँ पे शामिल कर लिया है, जिससे कि ये टीम बन चुके हैं सबसे खतरनाक। और इस टीम को आप लगाएंगे ग्रैंड लीग के लिए तो ज़्यादा अर्निंग होगी, या फिर ग्रैंड लीग जीत भी सकते हैं, तो इसलिए मुझे लगता है ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए लगाएंगे तो ज़्यादा बेटर है। और स्मॉल लीग के लिए भी आप यूज़ करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा लगेंगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। और स्मॉल लीग पर आपको लिमिटेड अर्निंग होती है, लेकिन ग्रैंड लीग का वैसे नहीं है। आप जितने आप लगाएंगे उतना तो आपको मिलने वाला है, फिक्स कम करीब करीब मिलने ही वाला रहता है, लेकिन अगर अच्छी रैंक आ जाती है तो आपको ज़्यादा मिल सकता है। तो इसीलिए ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा सजेस्ट करता हूँ मैं ये टीम, और स्मॉल लीग के लिए भी स्मॉल ज़रूर सजेस्ट करूँगा। अब बात करते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन की, तो यहाँ पे मैं ज़रूर दिखाऊंगा आपको, हाईलाइट करके ही दिखा देता हूँ। सबसे पहले मैंने कैप्टन बना है ए खान को, वाइस कैप्टन बनाया ए गुल, माफ़ कीजिएगा ए गुल टू को कैप्टन बनाया और वाइस कैप्टन बनाया है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं ए खान को। दोनों के दोनों काफ़ी अच्छे बैटिंग कर रहे हैं, काफ़ी बढ़िया खेल रहे हैं। ज़रूर आप इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाएंगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा फायदा होगा, स्ट्राइक रेट भी काफ़ी बेहतर रहता है इनका, तो ज़रूर आप इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हैं। जी हाँ, एक बात और ज़रूर कहूँगा कि दो उल्टा भी कर सकते हैं आप, ए खान को कैप्टन भी बना सकते हैं और ए गुल टू को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं। और अगर आप मल्टीपल्स टीम लगाते हैं तो इस टीम में इसी तरह से रखिए, दूसरी जो टीम आप लगाएंगे उसमें उल्टा कर दीजिए, एक खान को कैप्टन और एक गुल टू को वाइस कैप्टन भी बना दीजिए। तो कुल मिला के काफ़ी बेहतर टीम बन चुकी है। इस टीम को क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं और तीस दूसरी टीम में आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। तो दूसरी टीम में मैंने थोड़ा हटके सोचा है, यहाँ पे ए यू आर रहमान तो है ही कीपिंग में, लेकिन आर नूरे को भी इस टीम में मैंने ले लिया है क्योंकि ये प्लेयर काफ़ी अच्छे हैं। हालांकि मुझे लगता है एक ही मैच हुआ होगा इनका, तो इन्होंने पॉइंट काफ़ी कम दिए, लेकिन एक मैच में किसी का मुझे नहीं लगता कि उनको कंसिडर करना चाहिए। एक मैच में कहाँ समझ में आता है कि कौन सा प्लेयर कैसा है। तो जैसे कि आपको बता दूं, इस मतलब ACC के तरफ से ये खेलते हैं और तीन मैचेस ACC के हो चुके हैं, लेकिन इनको पहली बार पिछले बार लिया गया था। एक दो प्लेइंग टीम में, माफ़ कीजिएगा, दो मैचेस में नॉट प्लेइंग इलेवन में नहीं थे, तो इस वजह से मुझे लगता है एक टीम में इनको कम से कम हमें लेना चाहिए। बैटिंग पर चलते हैं तो तीन बल्लेबाज फिर से है मेरे पास, लेकिन मैंने यहाँ पर एक जो बी सलीम है इनको ड्रॉप करके दूसरा एक प्लेयर लिया है। यहाँ पे एक खान तो वापस है ही मेरे पास, एक गुल टूब को भी मैं नहीं छोड़ूंगा कहीं भी, और तीसरे है एम एहसान को भी यहाँ पे शामिल कर लिया है। देख सकते हैं इनका भी परफॉर्मेंस बुरा नहीं है, उल्टा हमने जो ड्रॉप किया है बी सलीम उनसे तीन पॉइंट ज़्यादा है, तीन पॉइंट कुछ ज़्यादा नहीं होते, लेकिन बता रहा हूँ कि अच्छा परफॉर्मेंस है इनका भी, तो आप इनको भी ले सकते हैं। यानी अभी तक हमने यहाँ पे एक रिस्की प्लेयर लिया है जो कि कीपर में। अगर बात करें ऑलराउंडर्स की तो कीपिंग में दो कीपर लेने की वजह से तीन ही ऑलराउंडर हम ले सकते हैं। एम जिशम, एच बिलाल को ले लिया है और आर खलीद को भी वापस ले लिया है। तो इस तरह से तीन ऑलराउंडर मैंने ले लिए इस टीम में। पिछले टीम में चार ऑलराउंडर के साथ हम जा गए थे। तो पहले ही आपको बता चुका था मैं चार ही ऑलराउंडर यहाँ पे अच्छे हैं, जिसके अलावा कोई और ऑप्शन नहीं है, तो इस वजह से ही तीन ऑलराउंडर ही हम लेंगे। गेंदबाजी पर चलते तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, मैं आपको दिखा दूँ, आई उल्लाह वन को लिया है, ए उल्लाह को अभी तक मैंने पिछले टीम में नहीं लिया था, इनका परफॉर्मेंस भी ठीक ठाक है, तो इनको एक टीम में कम से कम ले सकते हैं, और एम कासिम को भी हमने वापस ले लिया है। तो इस तरह से दूसरी टीम भी अच्छी बनी है। कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं। तो मैंने इस टीम का कैप्टन बनाया है, जैसे कि आपको बता दूं एम कासिम को। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी बढ़िया गेंदबाजी कर रहे हैं, और वाइस कैप्टन मैंने एच बिलाल को बनाया, इनका भी काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस रहा है। टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। जैसे कि आपको बता दूं मैं यहाँ पे दो कीपर ले चुका हूँ, आर नूरे को भी लिया है और ए यू आर रहमान तो है ही हमारे पास। बैटिंग की बात करें तो एम एहसान है, ए खान है और ए गुल टू है। अगर बात करें ऑलराउंडर्स की तो तीन ही ऑलराउंडर हम ले पाएंगे, क्योंकि ऑलरेडी दो कीपर हम ले चुके हैं, तो एक ऑलराउंडर का ऑप्शन हमारे पास कम हो चुका है। एम जिशन, एच बिलाल और आर खलीद, इस तरह से तीन ही ऑप्शन है हमारे पास। गेंदबाजी में भी मेरे पास तीन ही ऑप्शन है, आई उल्ला, ए उल्ला और एम कासिम टू। तो काफ़ी अच्छी टीम बन चुके हैं। हाँ, लेकिन ज़रूर कहूँगा यहाँ पे दो प्लेयर थोड़े रिस्की यहाँ पे मैंने लिए हैं।
पर प्लेयर अच्छे हैं तो आप इनको ले सकते हैं अपनी टीम में, क्योंकि अच्छा परफॉर्मेंस अभी तक ज़रूर किया नहीं है, लेकिन प्लेयर अच्छे होने की वजह से आप एक टीम में आप कम से कम इनको ले सकते हैं। और मैं आपको हाईलाइट करके दिखा दूं, वो ये प्लेयर है दोस्तों जो कि मैंने आपको हाईलाइट करके दिखा दिया है। आर नूरे को मैंने लिया और ए उल्ला वन को लिया। आर नूरे ने पहली एक ही मैच खेली है, सात पॉइंट दिए और ए उल्ला ने भी पैंतीस ही पॉइंट दिए, तो इसी वजह से ये थोड़े रिस्की है लेकिन काम आ सकते हैं, इसीलिए मैंने इनको लिया है। तो कुल मिला के ये टीम आपको मैं स्मॉल लीग के लिए सजेस्ट नहीं करूंगा, आपकी मर्ज़ी, अगर आपको लगानी है तो आप ज़रूर लगा सकते हैं, लेकिन ग्रैंड लीग के लिए सजेस्ट करूंगा क्योंकि ये हमारे दोनों प्लेयर दुरुक के इक्के साबित हो सकते हैं, क्योंकि काफ़ी कम लोगों ने इनको लिया होगा और काफ़ी कम लोगों ने इन पर दाव लगाया होगा, लेकिन हमने इन दोनों को ले लिया। अगर ये अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो सबसे ज़्यादा फ़ायदा किसे होने वाला, हमको होने वाला है। तो इसीलिए ये प्लेयर अगर अच्छा खेल जाते हैं तो हमें सबसे ज़्यादा फ़ायदा होगा और इसकी वजह से हम ग्रैंड लीग भी जीत सकते हैं या फिर ग्रैंड लीग में आपको अच्छी रैंक आएगी तो अच्छी अर्निंग भी हो सकती है। तो कुल मिला के हमारी टीम अच्छी बन चुकी है। कैप्टन और वाइस कैप्टन की फिर से बात करूँ तो यम कासिम को मैंने कैप्टन बनाया है और एच बिलाल को वाइस कैप्टन बनाया है। दोनों की दोनों बेस्ट है दोस्तों, ज़रूर आप इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हैं क्योंकि अच्छा परफॉर्मेंस रहा है अभी तक इन दोनों का। तो आपको अच्छी मतलब एम कासिम अच्छे खासे गेंदबाज है, विकेटें काफ़ी ले रहे हैं, तो आपको जितनी भी विकेटें लेंगे आपको ज़्यादा फ़ायदा करा के दे सकते हैं। वही ऑलराउंडर है एच बिलाल, तो ये भी आपको बैटिंग और बॉलिंग दोनों में पॉइंट दे सकते हैं, तो इसीलिए ये भी काफ़ी बढ़िया है और काफ़ी अच्छी कंसिस्टेंसी रही है दोनों की, तो ज़रूर आप इन दोनों के साथ जा सकते हैं। लेकिन एक पॉइंट और भी कहूँगा दोस्तों, आप उल्टा भी करना चाहे तो कर सकते हैं, एच बिलाल को कैप्टन और एम कासिम को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं, क्योंकि एच बिलाल एक ऑलराउंडर है तो डबल ऑप्शन देते हैं। तो आप उस इसी इस टीम में अगर इसी तरह से रहने देते हैं और अगर आप मल्टीपल्स टीम लगाते हैं तो दूसरी टीम में आप इस तरह से ट्राई कीजिएगा, एच बिलाल को कैप्टन और एम कासिम टू को वाइस कैप्टन। कुल मिला के ये टीम भी अच्छी हो चुकी है। फिर से कहूँगा स्मॉल लीग को लो यूज़ करनी है या नहीं करनी है आप पर निर्भर करता है, लेकिन ग्रैंड लीग के लिए ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। इस टीम को क्लोज कर लेते और सेव कर लेते और तीसरी और आखिरी टीम में आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। तीसरी और आखिरी टीम की अगर बात करें तो मैंने फिर से एक ही कीपर लिया है, ए और ए यू आर रहमान को ही लिया, बाकी किसी और कीपर के साथ मैं नहीं जाने वाला। लेकिन यहाँ पे थोड़ा हटके सोचा है, पांच बल्लेबाजों के साथ जा रहा हूँ। ऐसा नहीं कि यहाँ पे कोई भी रिस्की बल्लेबाज मैं लेने वाला हूँ, नहीं दोस्तों, यहाँ पे मैं सभी अच्छे बल्लेबाज ही लेने वाला हूँ। ए खान को लिया है, बी सलीम को भी ले लिया है, ए गुलटू को भी ले लिया है, उसके बाद डब्लू अहमद को भी यहाँ पे लिया है। अभी तक एक भी टीम में नहीं ले पाए थे, प्लेयर काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी बढ़िया खेलते हैं, तो आप इनको ज़रूर ले सकते हैं। एक टीम में कम से कम आप इनको ट्राई कर सकते हैं। जे नकवी को भी आप ट्राई कर सकते हैं, लेकिन मेरी तीन टीम ही बताता हूँ तो मैं अभी उनको नहीं ले सकता। आप कहीं ना कहीं ट्राई करना चाहते हैं तो ज़रूर कर सकते हैं अगर मल्टीपल टीम लगाते हैं। डब्ल्यू अहमद को ले लिया है, उसके बाद जो अगले हैं एम एहसान को भी मैंने इस टीम में शामिल कर लिया। तो इस तरह से मैंने बता दिया आपको कि कोई भी यहाँ पे प्लेयर मेरा रिस्की नहीं है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे कोई भी प्लेयर रिस्की नहीं है, उल्टा आप ये टीम भी काफ़ी ज़बरदस्त बनने वाली है। इसके बाद ऑलराउंडर की बात करें तो बेस्ट ऑलराउंडर्स हमने चूज़ कर लिए एच बिलाल और इसके अलावा आर खलीद, दोनों ने अच्छा परफॉर्मेंस किया है, तो आप इन दोनों को लेंगे तो अच्छा रहेगा, काफ़ी फ़ायदा हो सकता है आपको। तो इसी वजह से मैं इन दोनों को ले रहा हूँ। और गेंदबाजी की बात करें तो यहाँ पे मैं तीन गेंदबाज ले रहा हूँ। एफ हुसैन, अब जाके मैंने यहाँ पे एक थोड़ा रिस्की प्लेयर लिया है, लेकिन ये काफ़ी खतरनाक गेंदबाज है। अभी तक उनको विकटें कम मिली मिली ही नहीं है मेरे ख्याल से, लेकिन विकटें निकाल सकते हैं, तो आप इनको एक टीम में कम से कम ले सकते हैं। उसके बाद आई उल्लाह तो है ही दोस्तों हमारे पास, और यम कासिम भी रहेंगे। तो इस तरह से ये भी टीम काफ़ी अच्छी बन चुकी है, तो ज़रूर काफ़ी बढ़िया टीम है। और इसके लिए कैप्टन और वाइस कैप्टन देखना है तो कंटिन्यू पर क्लिक करना होगा हमें। तो यहाँ पे मैंने जो कीपर में ए यू आर रहमान है, इनको मैंने कैप्टन बनाया। अभी तक एक भी टीम में मैंने इनको कैप्टन या वाइस कैप्टन कुछ भी नहीं बनाया था, तो इस टीम में मैं उनको कैप्टन बनाने वाला हूँ। वही वाइस कैप्टन की बात करें तो एक भी टीम में मैंने एम कासिम को अभी तक कैप्टन या वाइस कैप्टन नहीं बनाया था, तो इनको वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। दोनों काफ़ी बढ़िया है दोस्तों, तो आप इन दोनों के साथ जा सकते हैं। माफ़ कीजिएगा, यहाँ पे एम कासिम को तो आप बना ही सकते हैं, लेकिन इसके अलावा अगर आप आई उल्लाह को बनाएंगे, मैं क्योंकि आई उल्लाह के साथ जाने वाला हूँ, आई उल्लाह को बना सकते हैं, तो ये काफ़ी बढ़िया ऑप्शन रहेंगे, क्योंकि ये भी काफ़ी अच्छे प्लेयर है। आई कासिम को मैंने मेरे ख्याल से एक बार बना चुका हूँ मैं। उसके बाद टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे मेरे पास कीपिंग में ए यू आर रहमान है। इसके बाद मैंने इस टीम में थोड़ा हटके सोचा है, पांच बल्लेबाजों के साथ जाने वाला हूँ। B Saleem, W Ahmed, W Ahmed one, M Ehsan, M Khan और ए गुल टू। इस तरह से पांच बल्लेबाजों को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया, जिससे कि आपको बल्लेबाजी में कोई भी अच्छा खेले आपको पॉइंट ज़रूर मिलने वाले। ऑलराउंडर्स की बात करें तो एच बिलाल को लिया और आर खलीद को भी इस टीम में रहने दिया। गेंदबाजी में मैंने आई उल्लाह वन, यम कासिम को तो रखा ही है, लेकिन इस बार एक चेंज यहाँ पे किया है जो है एफ हुसैन। हाँ, अभी तक इन्होंने तीन मैचेस, अभी तक दो मैचेस खेले, एक मैच वो ड्रॉप रहे थे। पहली मैच में इनको दो ही पॉइंट मिले थे, दूसरी मैच में इनको ड्रॉप कर दिया गया था, तीसरे मैच में इनको फिर से लिया गया था तो चार ही पॉइंट दिए थे। ये ज़रूर मैं कहूँगा, लेकिन काफ़ी अच्छे प्लेयर है, विकेटें निकाल सकते हैं, तो आप इनको ले सकते हैं अपनी टीम में, कम से कम एक टीम में तो ज़रूर ले सकते हैं, आपको फ़ायदा करा के दे सकते हैं। क्योंकि इनको लिया जा रहा है, निकाला गया, लिया गया, तो ये थोड़ा मुश्किल रहता है कि सेट होने के लिए थोड़ा देर लगती है। तो मुझे लगता है कि अगली मैच में ज़रूर अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं, तो इसीलिए मैंने यहाँ पे एक थोड़ा रिस्की प्लेयर ज़रूर लिया है। अगर आप कहेंगे तो मैं ये टीम ग्रैंड लीग के लिए ज़रूर सजेस्ट करूँगा। स्मॉल लीग के लिए फिर से कहूँगा आप मतलब लगाएंगे तो अच्छा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक ही प्लेयर मैंने थोड़ा रिस्क लिया, लेकिन वो भी प्लेयर काफ़ी अच्छा है, तो मैं उसे रिस्की नहीं मानूंगा, क्योंकि अच्छे प्लेयर है तो ज़रूर आप उनको ले सकते हैं। तो आप चाहे तो इसे स्मॉल लीग के लिए यूज़ ज़रूर कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और ग्रैंड लीग के लिए तो आप यूज़ ही करने वाले हैं, क्योंकि ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा बेस्ट है और जिता सकती है या फिर अच्छी खासी अर्निंग करा सकती है। ग्रैंड लीग में आपको ज़्यादा अर्निंग होने के चांसेस रहते हैं, तो इसीलिए मैं बार बार ग्रैंड लीग के ज़्यादा सजेशन देता हूँ। तो ये टीम भी काफ़ी अच्छी बन चुकी है। कैप्टन और वाइस कैप्टन की फिर से बात करें तो मैंने अभी तक यू आई उल्ला वन को कैप्टन और वाइस कैप्टन नहीं बनाया था, यम कासिम को भी कैप्टन और वाइस कैप्टन नहीं बनाया था, तो मैं इन दोनों के इस टीम के इस टीम का कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ, क्योंकि ये भी काफ़ी बढ़िया फॉर्म में है और मेरे मुझे तो मतलब क्या इनकी कंसिस्टेंसी ज़्यादा अच्छी है। दो दो तीन तीन मैचेस इन दोनों ने खेले हैं दोस्तों, लेकिन माफ़ कीजिएगा दो दो तीन तीन मैचेस खेले ए यू आर रहमान को मैं इस बार कप, कप्तान बना रहा हूँ। तो ए यू आर रहमान को कप्तान और आई उल्ला को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। दोनों के दोनों बेस्ट है और काफ़ी कंसिस्टेंसी से खेल रहे हैं, तो इस तरह से ये टीम काफ़ी बढ़िया बन चुकी है। आप, आप इसे ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं। इस टीम को क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और आखिर में ये कहूँगा इन तीनों टीमों में अगर आपको कुछ चेंजेस करने हैं तो कर सकते हैं। साथ ही साथ कैप्टन और वाइस कैप्टन चेंज करने तो ज़रूर कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता नहीं कि इसकी ज़रूरत पड़ने वाली। तीसरी टीम में मैं फिर से बता दूं दोस्तों, ए यू आर रहमान को कैप्टन और आई उल्ला को वाइस कैप्टन बनाया। थोड़ा कंफ्यूज हो गया था मैं, तो यहाँ पे फिर से इसीलिए बता दिया। आई होप आपको मेरी तीनों टीमें और मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आएगा, और अगर पसंद आए तो इसे लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर लीजिए ताकि ऐसे ही वीडियो आप तक पहुँच सके। टेलीग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है दोस्तों, वहाँ पे जाके उसे ज्वाइन कर लीजिए ताकि कुछ भी चेंजेस रहते तो मैं आपको टेलीग्राम पे बता सकूँ। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, गुड बाय।